गुद मॉर्निंग स्टुदेंट वेलकम तो नप्या ओनलाइन स्टेडी चैनल तोड़े विल कंप्लीट दे नेस्ट चेप्टर दा गिविंग ट्री तो चलिए स्टार्ट करते हैं हाव दू यू फिल वेन यू हैप समवन हाव कैसे जब तुम दूसरों की मदद करते हो याँ अपनी चीज़ों को देते हो मारते हो with others दूसरों को तब तुम कैसा अनुभा करते हो ठीक है how do you feel means तुम कैसा अनुभा करते हो read this play to know how a tree feels with feels when it help a boy ठीक है पैरा कि इस play को पढ़िये और जानिये कि कैसे how a tree feels कैसा एक पेड़ का अनुभा हुआ जब उसने एक लड़के की मदद की ठीक है बचो बहुत इंट्रेस्टिंग स्टोरी है बस इंट्रेस्ट के सांसांथ इंट्रेस्ट लेना है और सांसांथ क्या करना है जो भी word जिनकी meaning आपको problem है जिनकी meaning में उन्हें write down करना है उन्हें लिखना है ठीक है तो चलिए narrator once there was a tree once एक बार ठीक है once एक बार there was a tree एक पेड़ था and it loved a little boy और यहाँ एक छोटे से बच्चे को बहुत प्यार करता था everyday परते एक दिन the boy would widget the tree जब जो लड़का था वो widget करता था पेड़ के पास यानि पेड़ से मिलने आता था and enjoy its company और इसकी company को enjoy करता था यानि इसके साथ जो है उसे बहुत आनन्दा रदा था tree ठीक है come here यहाँ आओ my boy मेरे बच्चे come and climb up come out and climb चड़ जाओ आप उपर my trunk trunk means क्या होता है बताओ trunk बताओ बच्चो trunk means क्या होता है trunk means होता है ठीक है तो कह रहा है कि आओ और मेरे trunk पे चड़ो and swing from my branches और branches होती है साखाएं और मेरी साखाओं में जूलू ठीक है जो पेड़ की साखाएं गई होती है boy swing from branches boy यह है वो क्या करता है branch में क्या करता है swing करता है ah what fun wow कितना मजा आ रहा है tree are you hungry अब पेड़ पूछता है कि क्या तुम भूगे हो eat खाओ my apple मेरे से boy eating apple how delicious जब वो apple खाड़ा होता है तो बोलता है how delicious delicious means होता है swadist ठीक है बच्चो आब write down जरूर करते रहना इन सब्दों को delicious means होता है swadist तो कितना swadist है ऐसा कौन बोलता है लड़का narrator when the boy was tired जब अच्छा narrator क्या है जो ये कहानी बता रहा है उसके बारे में बोला गया है narrator ठीक है when the boy was tired जब boy ठका हुआ था tired means होता है ठकना जब boy ठक जाता था he slept वह सो जाता था under the tree पेड के नीचे under means नीचे ठीक है the tree was happy पेड खुश था to give its aid इससे चाया देके shade means होता है चाया give means होता है देना but time went away लेकिन समय निकल गया and the boy grew older और boy जो लड़का था वो बड़ा होने लगा and went away और चला गया ठीक है बड़ा हुआ और चले गया ठीक है बच्चो the tree watch often alone tree जो था often pray alone अकेले रहता था ठीक है after some years कुछ सालों के बाद after बाद some कुछ years कुछ सालों के बाद one day एक दिन the boy came लड़का came आया to the tree पेड के पास and the tree was very happy और पेड क्या था वो बहुत ज्यादा खुश हो गया था ठीक है बच्चो आरे ये बाद समझ में देखो ये पेड की यहां पर तस्पीर दे रिकिया आप अपने बुक में देख सकते हो कैसे इस पे सेब लगे है कितना हरा बरा पेड है ठीक है उसके बाद क्या हुआ tree come my boy come मेरे बच्चे आओ ठीक है बहुत टाइम बाद जब लड़का वापस आए तो पेड बोलता है कि come आओ मेरे बच्चे आओ and climb up और चर जाओ my trunk and swing from my branch और मेरे branch मेरे साखाओं में क्या करो swing means होता है जूलना ठीक है boy I am too big अब मैं बहुत बड़ा हो गया हूँ to climb and play मैं खेलने के लिए बहुत यानि मैं आप खेल नहीं सकता है मनलब उससे कहने का हुलना है बहुत बड़ा हो गया हूँ ठीक है अब मैं ना तो खेल सकता हूँ और ना ही मैं पेड़ पे चड़ सकता हूँ ये कहने का मत्दब I am too big to climb मैं बहुत बड़ा हो गया हूँ पेड़ में चड़ने के लिए और खेलने के लिए I want to buy things I want मैं want चाहता हूँ to buy खरीदना things चीजें मैं चीजें खरीदना चाहता हूँ and have fun और क्या करना चाहता हूँ मज़े करना चाहता हूँ या लाइब को बड़ा बनाना चाहता हूँ ठीक है I want some money और उसके लिए मुझे क्या चाहता हूँ I want मैं चाहता हूँ some kuch money पैसा मैं उसके लिए क्या चाहता हूँ कुछ पैसा Can you give me क्या तुम मुझे दे सकते हो some kuch money पैसा Can you give me some money क्या तुम मुझे कुछ पैसा दे सकते हो अब ऐसा लड़का किससे पूछ रहा हूँ बच्चे हो किससे पूछ रहा है पेड से पूछ रहा है ठीक है चलिए अब पेड क्या जवाब देता है देखते है आ रहा है बच्चो कहानी में मज़ा बहुत प्यारी कहानी है लेकिन Hindi translation ऐसा आपको समझ मा आ जाना चाहिए कि आप भी इसी तरीके से समझा सबो ठीक है ट्री I'm sorry मुझे माप कीजिए बट आई हैब नो मनी लेकिन मेरे पास I have means मेरे पास नो नहीं मनी पैसा मेरे पास पैसा नहीं है I have only leaves मेरे पास I have मेरे पास only सिर्फ लीप्स पत्यां है and apples और क्या है apples है save है you can pluck तूर सकते हो pluck means होता है myself and sell them and sell them ृर उनको बैस सकते हो sell means होता है बैसना them unko in the market ठीक है market means बाजार तूम मेरे save तोड़ सकते हो हर क्या कर सकते हो ठीक है और उनको market में बैस सकते हो then तब you will have money अब बॉइ ने क्या किया हैपली प्लाग्ड खुश होके हैपली खुश होके प्लाग्ड तोड़े दे एपल से और ले गया देम उनको अवे दूर दूर यानि मार्केट दा ट्री वाज अलसो हैपी और पेड भी क्या था खुश था बट लेकिन दा बॉइ स्टे अवे फर लॉंग टाइम यानि वो लंबे समय के लिए दूर रहा एंड ट्री वह सेड और उसके बाद पेड क्या हो गया दुखी हो गया था क्योंकि लड़का बहुत टाइम से आया नहीं था उससे मिलने वन डे एक देन दा बॉइ केम बैक एंड एक दिन जो लड़का था वो केम ब बच्चों जोई मिंस खुशी से चलिए उसके बाद क्या होता है बहुत इंट्रेस्टिंग स्टोरी है ट्री कम आओ बॉइ लड़के कम आओ क्राइम चड़ जाओ माई ट्रंक मेरे तने पे स्विंग जूलो फ्रॉम माई ब्रांचेज मेरी साकाओं से इट माई एपल मेरे स आओ यानि मेरे पास वक्त नहीं है टू क्लाइम ट्री पेड में चड़ने के लिए आंग गेटिंग मैरीड मैं साधी कर रहा हूं मैरीड मीस होता है साधी करना आइम गेटिंग मैरीड मैं साधी कर रहा हूं and i need a house ठीक है मुझे एक नीड आउश्यक्ता है house घर की फॉर पतनी के लिए wife means क्या होता है बीबी पतनी and children और बच्चों के लिए मुझे घर की आउशकता है मेरे wife और मेरे बच्चों के लिए can you give me a house क्या तुम मुझे घर दे सकते हो three I have no house मेरे पास घर नहीं है but लेकिन you may cut तुम may सकना cut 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 off cut my branch तुम मेरी ब्रांचों को मेरी साखाओं को काड़ सकते हो and build a house and build means banana a house means घर और तुम उससे क्या बना सकते हो एक घर बना सकते हो तो पेड़ ने पहले उसको क्या दे दिये अपने सारे apple दे दिये और उसके बाद आप क्या करो सारी branches काट के ले जाओ देखे कितना कुछ पेड़ उसको दे रहा है ठीक है बदले में वो बच्चा क्या कर रहा है narrator so the boy cut off the tree trees branch ठीक है तो so the boy लड़के ने cut off काड़ दे the trees branches पेड़ की साखाओं को काड़ दिया and carried और ले गया them उनको away दूर to build a house अपना घर बनाने के लिए the tree was very happy और पेड़ जो है अभी भी क्या था tree was very happy पेड़ क्या था खुस बहुत ज़्यादा खुस था but लेकिन the boy stayed away लेकिन बच्चा जो लड़का था वो बहुत दिनों तक stayed away stay रहा अवे दूर for a long time लंबे समय तक वो दूर रहा या उससे मिलने नहीं आया and the tree was sad again और पेड़ जो है फिर दुखी हुई है कि बच्चा मेरे से मिलने नहीं आया अब तो बच्चे बेचारे की पेड़ की जो है साकाई भी नहीं रह गी थी खाली ट्रंक रह गया था and when he came back और जब वह वह जब ही वह came आया back वापस after some years years means साल वर्स जब वो कुछ समय के बाद वापस आया कुछ समय के बाद जब वो वापस आया the tree paid was so happy paid फिर खुश हो गया था that it could hardly speak ठीक है that it could अब वह जो है बहुत hardly बहुत मुश्किल से ही बोल सकता था now the boy was a young man लेकिन अब जो लड़का था वो क्या हो गया था young जवान आदमी बन गया था three फिर पेड करता है come boy come आओ बच्चे आओ what can I do for you अब पेड भी समझ गया कि कुछ ना कुछ मांगने के लिए आता है तो बच्चे what can I do for you मैं तुमारे लिए क्या कर सकता हूँ ठीक है do means करना for लिए you तुमारे मैं तुमारे लिए क्या कर सकता हूँ ऐसा पेड उससे पूछ रहा है ठीक है young man I am going on a business trip I am going मैं जा रहा हूँ on business trip ठीक है किसी काम के लिए trip means होता है यात्रा पे business की यात्रा पे मैं कहीं जा रहा हूँ I want मैं चाहता हूँ a boat एक now चाहता हूँ board means now to take me away जो मुझे वहां ले जाए जो मुझे दूर ले जाए business के लिए ठीक है take means ले जाना can you give me a boat क्या तुम मुझे एक now दे सकते हो अब लड़का उससे पूछ रहा है कि क्या तुम मुझे नाव दे सकते हो three all I have left is a trunk अब मेरे पास क्या हो गया I have left मेरे पास सिर्फ क्या बचा है अब trunk बचा है तना बचा है cut down my trunk मेरे trunk को काट डालो and make a boat और एक boat बना लो then you can sail away ठीक है और उसके बाद तुम क्या करो इसे sail away means होता है तुम उसके बाद sail away means होता है बताओ क्या होता है रवाना हो जाना या जलियात्रा करना तो गयरा है कि तुम उसके बाद जो है तुम उससे इंग नाव बनाओ और अपनी जलियात्रा पे निकल जाओ, narrator, the young man cut the trunk, young man ने उस जो लड़का जो था, वो जो young man बन गया था, उसने cut कार दिया trunk तने को भी of the tree पेड़ के and sailed away in a boat, और boat से बहुत दूर जो है पनी यात्रा पे निकल गया, the tree was left only with a stamp, और tree के पास अब क्या बच गया था, बेचारे के पास सिर्फ स्टंप पेड़ को नीचे जड़ से जब जहां से हम कारते हैं, उसके बाद उसके ठूंट जैसी बसती है, तो उसी को stamp बोलते हैं, तो स्रिफ उतना ही बच गया था, वो अभी आपको नीचे pick में killer हो जाएगा, कि अब पेड़ के पास बिचारे के बाद बच गया था, देखो, ये जो काट रहा पेड़ को ना, देखिए, क्या बज़ गया था उसके बाद, ये देखिए, इतना बज़ गया था पेड़ के पास, इसी को stamp बोलते हैं, ठीक है, हम समझते वे जाएंगे, जिससे क्या होगा, कि आपको चीजें killer भी होती जाएंगे, ठीक है, तो चलिए, उसके बाद क्या होगा फिर, only a stump, and after a long time, और after a long time, और लंबे समय के बाद, the young man came back, young man जो है, came आता है, back वापस, again दुबारा, now he was an old man, now अब, he was an old man, अब वह एक बुज़र्ग ब्यक्ति बन गया था, but the tree recognized him, लेकिन उस पेड़े ने, अब पेड़े रह नहीं गया था, stump जो उसका बज गया था, उसने recognized means होता है, पहचान नहीं हम उसे, लेकिन उसने उससे पहचान लिया, जब वह बहुत लंबे समय बाद वापस आया, तो वो जो young ब्यक्ति था, वो क्या बन गया था, वो ल friend, दोस्त, but I have nothing left to give you, लेकिन I have, मेरे पास nothing, कुछ भी नहीं left बचा, to give you, तुम्हें देने के लिए, मेरे पास तुम्हें देने के लिए, कुछ भी नहीं बचा, my apple are gone, मेरे apple भी जो है, अब जा चुके हैं, ठीक है, मेरे apple भी जा चुके हैं, यानि आप पेड़े नहीं था तो apple कहां से होते, old man, my teeth are two weak for apple, अब old man जो है, अब वो कह रहा है कि, मेरे जो teeth हैं, दाथ हैं, वो बहुत जादा weak means कमजोर हो गए है, for apple, apple खाने के लिए, यानि मैं apple अब नहीं खा सकता, tree, अब tree कह रहा है कि, my branches are gone, अब मेरे branches भी नहीं है, ठीक है, वो भी जा चुकी है, you can not swing on them, तुम उन में ज्छूवी नहीं सकते हो, ठीक है, मेरे तो branch में जूवी नहीं है, उन पर जिन पर जूब सकते हो, तो old man करा, I am too old to swing on branches, मैं बहुत जादा बुढणा ओद हो गया हूँ, ठीक है, अब मैं branch में जूबी नहीं सकता, I am too old to swing, मैं बहुत बुढदा हो गय मेरे के लिए my trunk is gone पेर कहता है कि my trunk is gone मेरा trunk भी जा चुका है तना भी जा चुका है you cannot climb तुम उसमें चड़ भी नी सकते ठीक है तुम के नौट climb तुम उसमें चड़ भी नी सकते अब old man कह रहा है I am too tired to climb मैं बहुत ज़ादा थक चुका हूँ old man I am too tired मैं बहुत थक चुका हूँ to climb चड़ने के लिए यानि आप मैं चड़ भी नहीं सकता हूँ पेड़ पे अब चड़ता कहा से बेचा रहा हूँ उस पेड़ में तो आप ट्रंक भी नहीं रह गया था उसको भी काटके वो ले गया था ट्री सिंगिंग अब ट्री जो है गाना गा रहा है ठीक है sorry क्या है हाँ sign ठीक है बच्चो तो ठीक है sign means होता है आँ भरना ठीक है तो ट्री जो है वो बहुत आँ भरता है ठीक है और कहता है I am sorry मुझे माप कर दो I wish I wish that मैं यह चाहता हूँ की I could give you something की I could मैं दे सको गिब गिब देना ठीक है I could give you मैं something मैं तुम्हें कुछ दे सको something means कुछ but I have nothing left लेकिन मेरे पास nothing left कुछ भी नहीं बचा I am just an old stump अब मैं सिर्वे क्या हो गया हूँ एक old एक पुराना stump हो गया हूँ I am sorry मुझे माप कर दो old man dear tree ठीक है dear tree प्यारे पेड you have always given तुमने हमेशा दिया always हमेशा given देना तुमने हमेशा दिया but now लेकिन अब I don't need much मुझे अब ज्यादा की आवश्यक्ता नहीं है need means आवश्यक्ता just I quiet place मैं बिल्कुल एक सांथ प्लेस चाहता हूँ quiet means सांथ प्लेस जगह मैं एक सांथ जगह चाहता हूँ to sit the rest बैठने के लिए और rest करने के लिए tree well बहुत अच्छा an old stump is good एक ठीक है पेड़ खुस होके happily खुस होके बोलता है well बहुत अच्छा an old stump एक जो है पुराना जो stump है is good बहुत अच्छा है for sitting बैठने के लिए and resting और अराम करने के लिए come आओ friend दोस्त sit down and rest sit down बैठ जाओ और rest करो अभी भी पेड़ क्या बोल ला उससे कि मेरे stump पर आ जाओ और rest करो narrator the old man did old man ने कहा ठीक है old man did old man ने वहीं किया and the tree was still happy और tree जो है अब क्या है बहुत खुस अभी भी वो क्या था अभी था बहुत खुस अब हो गया था the tree was still happy अभी अभी ट्री क्या हो गया था बहुत खुस था क्यों था क्योंकि उसने बोला कि मेरे stump पर बैड़ जाओ अब बुजरुगी यक्ति ने वहीं किया वो बैड़ गया जो लड़ बच्चा था वो बुजरुगी ब्यक्ति बन गया था पेड़ भी भी क्या था उससे खुस था ठीक है तो ये कहानी से कहान से लिग गई है adapted from the giving tree the giving tree से लिग गई है by sale silver stain ठीक है silver stain तो ये हमारी story थी इसमें new word है swing mean जूलना delicious श्वादिष्ट pluck तोड़ना trip यात्रा sale मैंने बताया आपको रवाना होना या जाले आत्रा श्टम आपको बताया है मैंने जो पेड़ की ठूंट आप बोल सकते हो recognized होता है पहचानना ठीक है recognized means पहचान तो बच्चों इस काहनी से में क्या सिख्षा मिलती है कि हमेशा इंसान का जो manner जो उसका behave होना चाहिए वो हमेशा देने वाला होना चाहिए लेने वाला नहीं होना चाहिए क्योंकि उस व्यक्ति ने लेते लेते सब कुछ पेड़ को खत्म कर दिया और उसके बाद उसके पास क्या बचा ना तो उसके पास दांत थे आप खाने के लिए ठीक है देखा न आपने ना वो जूल सकता था ना वो पेड़ में चर सकता था लेकिन पेड़ ने उसे हमेशा जो है कभी एपल दिये तो कभी ब्रांच दी कभी ट्रंक दी लेकिन अभी भी वो क्या था पेड़ खुश था ठीक है तो चलिए यह स्टोरी आइ थिंक आप दो या तीन बार इसे पड़ो बहुत अच्छे से आपको समझ मा जाएगी एक एक वर्ड की स्पेरिंग आपको इसमें समझ मा जाएगी और आपको सारे इसकी वर्ड मेनिंग को लिखना है इसके क्वेश्चन अंसर और जो भी इसकी एक्साइज है उसे मैं नेक्स्ट पार्ट में नेक्स्ट चैप्टर में उसे कम्प्लीट कर दूँगा तो तब तक आप इसे पढ़िए और हाँ अगर आपको सब कुछ समझ में बहुत अच्छे से आया तो वीडियो को लाइक भी जरूर करना और अपने दोस्तों के सान सेयर भी करना और सबस्क्राइब इसलिए करना क्योंकि आपको जैसी मैं इसकी एक्ससाइज डालू वो आपको तुरंद मिल जाए और वी जो लेसन में इसके बाद डालू वो भी आपको जैसे ही मैं डालू आपके पास उसका नोटिफिकेशन पहुन जाए चलिए तब तक के लिए